सुश्मा स्वराज के निदन से सदमे में अमिताब लता, बलेवुड के इन सेलिब्रिटीज ने भी जताया दुख पूर्व विदेश मंत्री और भारतिय जन्ता पार्डी की नेता सुश्मा स्वराज ज्का मंगलवार रात दिल का दोरा पढ़ने से निदन हो गया घबराहट होने की शिकायत के बाद रात नौदा शमलव दो छे बजे सुश्मा को इम्स लाया गया जहां डॉक्टरों की टीम के काफी प्रयासों के बाद भी उनकी जान नहीं बचाई जासकी सड़ सट साल की उम्र में सुश्मा स्वराज ने अंतिम सांस ली उनके निदन की खबर सुनकर हर कोई सदमे में है अमिताब बच्चन से लेकर लता मंगेशकर तक बलेवुड के सेलेब्रिटीज ने ट्वीट कर दुख जताया है अमिताब बच्चन ने लिखा एक अत्यंत उदुखद समाचार एक बहुत ही प्रभल राजनीतिग्य एक मिलनसार व्यक्तित्व एक अद्भुत प्रवक्ता आत्माव की शांती के लिए प्रात्ना स्वर कोकला लता मंगेशकर ने ट्वीट गिया कि सुष्मा स्वराज के अचानक चले जाने से सदमे में हैं वे एक प्रभावशाली और इमानदार मेता थी वे संबेदनशील और स्वार्थाहीन इंसान थी उन्हें संगीत और कविता की समझ थी वे मेरी दोस्त थी हमारी पूर्व देश मंत्री हमेशा याद आएंगी रितेश देश मुखने विटर पर लिखा कि भारत के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान एक उत्कृष्ट संचालाक एक देश भक्त नेता सुष्मा स्वराज जी नहीं रही विदेश मंत्री रहते हुए वो हमेशा हर उस भारतिय के लिए सुलब थी जिन्हें मदद की जरूरत थी उनके परिवार, करीबियों और उनके लाखों चाहने बालों को मेरी संवेदनाई अनुष्का शर्मा ने कहा कि सुष्मा स्वराज जी के आकस्मिक निदन के बारे में सुनकर दुख हुआ उनकी आत्मा को शांती मिले सनी देवल ने ट्वीट गिया कि सुष्मा स्वराज जी के निदन पर मेरी संवेदना हमारे देश के बेहतरीन नेताओं में से एक थी वह विशेश थी और हम उन्हें याद करेंगे परिवार और दोस्तों के लिए मेरी प्रार्थना शबाना आज मी ने लिखा कि इस बात पर गहरा दुख हुआ कि सुश्मा स्वराज जकनिदन हो गया है राजनीतिक मद्भेदों के बावजूद हमारे बीच बहुत सवहार्दपून संबन थे मैं उनके नवरतनों में से एक थी उनके सूचना और प्रसारण मंत्री बनने के दोरान उन्होंने मुझे बुलाया था और फिल्म को उद्योग का दर्जा दिया आत्मा को शांती मिले स्वराभासकर ने लिखा कि उन्होंने गरिमा को प्रतिष्ठित किया लोकतांत्रिक मांदर्णों के प्रती प्रतिबद्धा एक शांदार सांसद एक अच्छद्विभाशी संचालक एक मानवेव देश मंत्री वेव प्रेरना दायक थी उनकी विचारधारा के साथ मेरा मदभेद था लेकिन उनके संकल्प और कार्यनीती की प्रशन सक्खूं आयूश मान खुराना और अर्जुन कप्पूर ने भी ट्वीट कर सुश्मा स्वराज के निधन पर शोक जताया